जरा इस सवाल को देखिए क्या पूछा गया है कि किस संविधान संशोधन द्वारा भारत के संविधान में सहकारी समितियों का प्रावधान जोड़ा गया। कुछ दिन पहले ही सहकारी समितियां चर्चा में थी, क्योंकि देश में जो दुग्ध क्रांति है उसका दूसरा वर्जन लॉन्च किया गया था सहकारी मंत्रालय के द्वारा। सहकारी मंत्रालय के अभी कौन है मंत्री? तो अमित शाह जी ही हैं। इस प्रकार के सवाल PCS exam में खूब सारे पूछे जाते हैं। हम लोग जो कल करंट अफेयर कर रहे थे उसी के आगे आज हम लोग करेंगे। कल हम लोगों ने तुवालू द्वीप तक के सवाल कर लिए थे। तुवालू द्वीप चर्चा में था। ये द्वीप जो है ये समुद्र का जलस्तर बढ़ने के कारण से डूब जाएगा और उसी कारण से मैंने आपको ये क्वेश्चन करवाया था। आप सभी का स्वागत है study for UPSC PCS channel पर। करंट अफेयर के जितने मैंने क्वेश्चंस करवाए हैं, बस अब लास्ट होने वाला है। आज या तो लास्ट हो जाएगा आपका, या तो नेक्स्ट वीडियो में आपका करंट अफेयर एंड हो जाएगा। उसको रिवाइज़ कीजिए बार बार। पीडीएफ भी मैंने दिया है, पीडीएफ से भी आप रिवाइज़ कर सकते हैं। जितना ज़्यादा हो सके रिवीजन करेंगे उतना ही अच्छा रहेगा आपके लिए। ओके, देखिए आज का पहला सवाल क्या है। कृषि 4.0 के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। इसे स्मार्ट खेती या डिजिटल खेती के नाम से जाना जाता है। इसमें पारंपरिक कृषि पद्धतियों में IoT, internet of things, AI, machine learning, big data analytics का उपयोग शामिल है। इसका उत्तर हो जाएगा सी। कुछ दिन पहले ही एग्रीकल्चर 4.0 ये चर्चा में था। और जो मॉडर्न टेक्नोलॉजी है, जैसे इंटरनेट ऑफ थिंग्स हो गया, थिंग्स का मतलब सामान होता है, जो आपका वॉशिंग मशीन हो गया, गीजर हो गया, फ्रिज हो गया, आपका गेट हो गया, लाइट बल्ब हो गए, इन सभी चीज़ों को भी जब हम इंटरनेट से जोड़ देते हैं तो ये कहलाता है आईओटी। क्या कहलाता है? आईओटी, इंटरनेट ऑफ थिंग्स कहलाता है। एआई तो आप जानते ही हैं, मशीन लर्निंग भी मैंने आपको समझाया था, बिग डेटा एनालिटिक्स वगैरह जो है, जब हम इन सभी चीज़ों को जोड़ देते हैं किन चीज़ों से, तो एग्रीकल्चर में प्रोडक्शन को बढ़ाने से, एग्रीकल्चर में फसल कब लगाया जाए, कितना खाद चाहिए, कितना पानी चाहिए, तब जाके ये कृषि 4.0 कहलाता है। अभी ये चीज़ आपको लग रहा होगा कि ऐसा संभव नहीं है, लेकिन फ्यूचर में ये चीज़ भी संभव हो जाएगा। निम्नलिखित कथनों का मिलान करना है आपको। कृषि 1.0 शिकार संग्रह का प्रारंभिक चरण माना जाता है। कृषि 2.0 कृषि में हरित क्रांति को माना जाता है, हरित क्रांति जानते हैं आप लोग। कृषि 3.0 कृषि में औद्योगिक क्रांति माना जाता है। इनमें से कोई सा भी मैच नहीं है, इसका उत्तर डी हो जाएगा, उपरोक्त में से कोई सा भी नहीं है। कृषि 1.0 का तात्पर्य था शिकार संग्रह से अस्थायी कृषि की ओर प्रारंभिक संक्रमण। जब हम लोग शिकार संग्रह का काम करते थे और वहाँ से हम लोग कहाँ गए, तो वहाँ से हम लोग गए प्रारंभिक खेती का शुरुआती चरण, जब लोहे का आविष्कार हुआ और खेती करना शुरू कर दिया गया, वहीं का चरण जो है वो कृषि 1.0 कहलाता है, यानी कि प्रारंभिक खेती, ठीक है। जिसके पश्चात, खेती के पश्चात क्या हुआ, तो अस्थायित्व आ गया मानवों की आबादी में। मानव एक जगह पर रहकर समाज बसाने लग गए और उसके पश्चात से पॉलिटिकल संस्थाओं का भी जन्म माना जाता है। दस हज़ार ईसा पूर्व से शुरू होता है, जो पौधों और पशुओं के पालतूकरण द्वारा चिन्हित था।
कृषि 2.0 कृषि में औद्योगिक क्रांति 18वीं 19वीं शताब्दी, जो मशीनीकरण, उन्नत फसल चक्र, रासायनिक उर्वरक, कीटनाशकों के उपयोग द्वारा चिन्हित की जाती है। जो औद्योगिक क्रांति आप पढ़ते हैं तो औद्योगिक क्रांति में एग्रीकल्चर का भी योगदान माना जाता है। 1850 का दशक तक वही कृषि चली आ रही थी जो नवपाषाण काल में शुरू हुई थी। नवपाषाण की कृषि 1850 तक चल रही थी, वही पुरानी पद्धति। उसके पश्चात कुछ परिवर्तन अवश्य आए। कृषि 3.0 किसको माना जाता है? हरित क्रांति 20वीं सदी के मध्य में, जिसमें उच्च उपज वाली फसल किस्में, विस्तारित सिंचाई, खाद्य उत्पादन को बढ़ावा देने के कृत्रिम उर्वरक, कीटनाशक, ये सब चीज़ें जब ऐड हो गई तो उसको एग्रीकल्चर 3.0 कहा जाता है। और 4.0 अभी मैंने बताया है, जिसमें एआई, मशीन लर्निंग, उसके बाद से इंटरनेट ऑफ थिंग्स, इन चीज़ों का उपयोग किया जाए। अगला सवाल है कि when was national clean air programme was launch? तो 2019 में शुरू किया गया राष्ट्रीय स्वच्छ वायु कार्यक्रम कब शुरू किया गया? तो 2019 में शुरू किया गया है। 2019 में पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय द्वारा लॉन्च किया गया था। आधार वर्ष 2017 था। 2017 की तुलना में हमें पॉल्यूशन को कम करना था। आप देख ही रहे हैं कितना कम हो गया, अभी भी पॉल्यूशन थोड़ी ना है, हम लोग तो बहुत स्वच्छ हवा में सांस ले रहे हैं। अगले पाँच वर्षों में भारी माइक्रोमीटर या उससे कम व्यास वाले कण पदार्थ या पी एम टेन, महीन कणों टू पॉइंट फाइव माइक्रोमीटर या उससे कम व्यास वाले कण पदार्थ पी एम टू पॉइंट फाइव की सांद्रता को, कंसंट्रेशन को कम करना था। इसे कम से कम 20% तक कम करने के प्रयास किए जाने चाहिए। इसमें 132 ऐसे शहर शामिल हैं जिन्हें केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड ने प्रदूषण नियंत्रण लक्ष्य हासिल नहीं करने वाले शहरों के रूप में चिन्हित किया था। तो सीपीसीबी जो है उसको संचालित करती है, पर्यावरण मंत्रालय है। 2019 में शुरू किया गया था। 2017 की तुलना में हमें पॉल्यूशन को कम करना था। अब लक्ष्य को बढ़ाकर 2026 तक के लिए कर दिया गया है। केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड की स्थापना कब हुई है? तो उन्नीस सौ चौहत्तर ईस्वी में इसकी स्थापना की गई थी, सीपीसीबी की उन्नीस सौ चौहत्तर ईस्वी में स्थापना की गई थी। अगला सवाल है कि खनिज सुरक्षा वित्त नेटवर्क की स्थापना कब की गई है? इसको क्या कहा जाता है? Mineral security finance network was establish in. देखिए दरअसल में यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका का एक संस्था है जिसका कुछ दिन पहले ही भारत भागीदार बना है। इसकी स्थापना 2022 ईस्वी में किया गया था, 2022 ईस्वी में किया गया था। इसका उत्तर बी हो जाएगा, बी हो जाएगा। खनिज सुरक्षा वित्त नेटवर्क की स्थापना किसके द्वारा की गई है? तो ये संयुक्त राज्य अमेरिका के द्वारा किया गया है, संयुक्त राज्य अमेरिका के द्वारा किया गया, यूएसए के द्वारा किया गया है। खनिज सुरक्षा वित्त नेटवर्क खनिज सुरक्षा साझेदारी से उभरने वाली एक नई पहल है जो 2022 में अमेरिका द्वारा स्थापित एक ढांचा है। इसका उद्देश्य है हिंद प्रशांत क्षेत्र और यूरोप के संस्थाओं को एक साथ लाना। एंटी चीन है ये, आपको अगर सीधी सी एक शब्द में समझाऊं, इन सभी को इकट्ठा करना, चूंकि चीन के पास में रेयर अर्थ मेटल खूब सारे हैं तो सप्लाई चेन पर वो कंट्रोल हासिल करना चाहता है।
जापान के साथ जब कॉन्फ्लिक्ट हुआ तो उसने उसको रेयर अर्थ मेटल देने से मना कर दिया था। तो इसीलिए उसका काट निकालने के लिए अमेरिका के नेतृत्व में एक संगठन बनाया गया, जिसमें ये चीज़ है कि भाई मिनरल्स का आसानी से सप्लाई कर पाएँ और उसका फाइनेंस कर पाएँ, इसी को लेकर इसको बनाया गया है। सूचना आदान प्रदान, सह वित्त पोषण को बढ़ावा देना, ये खनिज नवीकरण, ऊर्जा प्रौद्योगिकी जैसे इलेक्ट्रॉनिक वाहन बैटरी, सौर पैनल, पवन टरबाइन के उत्पादन के लिए महत्वपूर्ण है, जो स्वच्छ ऊर्जा की ओर वैश्विक बदलाव के आवश्यक घटक हो गए हैं। खनिज सुरक्षा वित्त नेटवर्क के भाग वाले देशों पर विचार करें, कौन कौन से देश इसका भाग हैं, कौन कौन से देश यहाँ पर भाग हैं, यहाँ पर भी देख सकते हैं आप। इसका उत्तर हो जाएगा डी, यानी कि कनाडा, भारत और अमेरिका है। चीन जहाँ पर भी देखे उसको काट देंगे तो आपको ऑप्शन मिल जाएगा। चीन को मैंने पहले ही बताया आपको कि चीन के खिलाफ ये संगठन बनाया गया है, बोला नहीं जाता है लेकिन वही चीज़ है। ओके, अगला सवाल देखिए क्या है। अगला सवाल है कि आवधिक श्रम बल सर्वेक्षण पी एल एफ एस, इसको क्या कहा जाता है? तो periodic labour force survey report 2023-24 जो है ये किसके द्वारा जारी किया जाता है? तो ये चर्चा में था, पिछले महीने का ही करेंट है ये। इसका उत्तर हो जाएगा बी, राष्ट्रीय सांख्यिकी कार्यालय जो है, नेशनल स्टैटिकल ऑफिस जो है उसी के द्वारा जारी किया जाता है, बी इसका हो जाएगा। आवधिक श्रम बल सर्वेक्षण रिपोर्ट 23-24 के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। 23-24 सत्र के लिए बेरोजगारी दर 3.2% पर है, अपरिवर्तित रही है। श्रमिक जनसंख्या अनुपात घट गया है अपने देश में। श्रमिक जनसंख्या अनुपात यानी कि worker population ratio is decreasing, ये दो स्टेटमेंट दिया गया है। इसका उत्तर क्या हो जाएगा कि केवल पहला सही है, श्रमिक जनसंख्या अनुपात बढ़ा है न कि घटा है। वृद्धि की जो प्रवृत्ति है वो भी यहाँ पर देख सकते हैं कि 23-24 में डब्ल्यू पी आर अंठावन दशमलव दो परसेंट थी, पुरुष और महिलाओं के लिए क्रमशः छिहत्तर और चालीस परसेंट थी, जो कि बढ़ा है पिछले साल की तुलना में। और इसमें यह भी कहा गया है कि बेरोजगारी दर साल दर साल कम हो रहा है, ऐसा भी इस रिपोर्ट में कहा गया है। अंतर्राष्ट्रीय सहकारी संघ गठबंधन की स्थापना कब हुई थी? इंटरनेशनल कोऑपरेटिव की बात कर रहा है ये। When was International Cooperative Alliance was establish? तो ये उन्नीस अठारह सौ पंचानवे ईस्वी में स्थापित हुआ था। अठारह सौ पंचानवे में स्थापित हुआ था। अंतर्राष्ट्रीय सहकारी गठबंधन की स्थापना अठारह सौ पंचानवे ईस्वी में की गई थी। अंतर्राष्ट्रीय सहकारी गठबंधन सहकारी को एक स्वायत्त संघ के रूप में परिभाषित करता है, जो संयुक्त स्वामित्व वाले लोकतांत्रिक रूप से नियंत्रित उद्यम के माध्यम से अपनी आम आर्थिक, सामाजिक, सांस्कृतिक आवश्यकताओं, आकांक्षाओं को पूरा करने के लिए स्वेच्छा से एकजुट होते हैं। सहकारिता में स्वेच्छा का बड़ा महत्व होता है, अपनी इच्छा से लोग पार्टिसिपेट करते हैं। किस संवैधानिक संशोधन द्वारा भारत के संविधान में सहकारी समितियों का प्रावधान जोड़ा गया था? किस संविधान संशोधन द्वारा जोड़ा गया था बंधुओं? इसका उत्तर हो जाएगा बी, नाइन्टी सेवेंथ जो संशोधन है उसके द्वारा जोड़ा गया है। भारत में कार्यरत सहकारी समितियों के संबंध में संविधान में संतानवे संशोधन अधिनियम 2011 के द्वारा भाग नौ ए नगरपालिका के ठीक बाद एक नया खंड नौ बी जोड़ा गया। ये रोमन में लिखा हुआ है, एक वाला तो जानते होंगे ना, इसको रोमन बोलते हैं। दस का मतलब ये होता है। इसका ये भी मतलब था कि वहाँ पर शून्य नहीं था, क्योंकि शून्य को ऐसे नहीं लिखते हैं, ऐसे लिखते हैं क्रॉस। ठीक है, आ जाइए इधर, कहाँ चले गए हम लोग। तो इसको ज़रूर ध्यान रखिएगा, नौ बी में इसको जोड़ा गया। ओके, शब्द सहकारिता भारतीय संविधान का अनुच्छेद उन्नीस एक में जोड़ा गया है। शब्द सहकारिता को अनुच्छेद 43 बी सहकारी समितियों के संवर्धन के संबंध में है। इसका उत्तर हो जाए बिल्कुल सही है, दोनों के दोनों कथन सही हैं। मूल अधिकार में भी सहकारिता शब्द को जोड़ा गया, सहकारिता शब्द को जोड़ा गया, स्वतंत्रता के अधिकार के तहत में जोड़ा गया है। संतानवे संशोधन अधिनियम 2011 संविधान के भाग तीन के अंतर्गत अनुच्छेद उन्नीस एक में संघों और संगठनों के बाद सहकारिता शब्द जोड़ा गया। यह सहकारी समिति बनाने का अधिकार को मौलिक अधिकार का दर्जा देता है। सहकारी समिति बनाने का अधिकार मौलिक अधिकार है हम भारतीय लोगों का। राज्य के नीति निषेध सिद्धांत भाग चार में सहकारी समिति को बढ़ावा देने के संबंध में एक नया अनुच्छेद तैंतालीस बी को भी जोड़ा गया है। जो हम डीपीएसपी पढ़ते हैं तो उसमें अलग अलग फिलॉसफी है, तो ये गांधीयन फिलॉसफी में आता है। ये गांधीवादी सिद्धांत है, सहकारिता गांधीवादी सिद्धांत है ये। ओके, अमूल इंडिया आप जानते होंगे, या बिहार में जो सुधा कॉम्फेड है तो दूध का जो है डेयरी, वो सब के सब सहकारिता पर ही काम करते हैं। ओके, मैकलेगन समिति किससे संबंधित है थी? तो मैकलेगन संबंधी किससे संबंधित थी, एक छोटा सा सवाल आपसे पूछा गया है। इसका उत्तर हो जाएगा बी, सहकारी आंदोलन पर रिपोर्ट दिया था मैकलेगन समिति ने। 1915 में सर एडवर्ड मैकलेगन की अध्यक्षता में एक समिति नियुक्त की गई थी, जिसे यह अध्ययन करने और रिपोर्ट देने का काम सौंपा गया था कि क्या सहकारी आंदोलन सामाजिक और आर्थिक रूप से मजबूत आधार पर आगे बढ़ रहा है। समिति ने पाया कि जनता में निरक्षरता और अज्ञानता, धन का दुरुपयोग, व्यापक भाई भतीजावाद के कारण से सहकारी आंदोलन उस समय कमजोर था। 1915 में सर एडवर्ड मैकलेगन की अध्यक्षता में सहकारी समिति, सहकारी समिति के बारे में सुझाव देने के लिए गठित किया गया था। राष्ट्रीय सहकारी नीति की घोषणा कब की गई? तो 2002 ईस्वी में किया गया। सहकारिता संबंधित कोई भी सवाल आएगा इससे बाहर नहीं आएगा, इस हिसाब से मैंने करवाया है। क्यों करवाया है? क्योंकि अमित शाह जी जो हैं उन्होंने बोला था कि हम फिर से दुग्ध क्रांति 2.0 लॉन्च कर रहे हैं। उसी के बाद ये सारे सवाल मैंने बनाए थे। सहकारिता का पूरा इतिहास भी बताया था आपको न्यूज़पेपर डिस्कशन में। ठीक है, मेंस के लिए भी इंपॉर्टेंट है ये टॉपिक। उन्नीस सौ अंठावन में राष्ट्रीय विकास परिषद ने सहकारी समितियों के लिए एक राष्ट्रीय नीति और कर्मियों के प्रशिक्षण और सहकारी विपणन समितियों की स्थापना की सिफारिश की। भारत सरकार ने 2002 में राष्ट्रीय सहकारिता नीति घोषणा की थी। राष्ट्रीय सहकारी विकास निगम की स्थापना कब की गई थी? तो उन्नीस सौ बासठ ईस्वी में किया गया, 1962 ईस्वी में किया गया था। अगला है पॉक्सो अधिनियम में आ, किसे बच्चा माना जाता है?
जो पॉक्सो है तो ये चाइल्ड प्रोटेक्शन को लेकर है, चाइल्ड प्रोटेक्शन को लेकर है। इसे पूछा गया कि बच्चा किसको माना जाता है, तो इसका डेफिनेशन क्या है इस अधिनियम के अनुसार। तो 18 वर्ष से कम आयु के जो भी होते हैं उन सभी को बच्चा माना जाता है, इसके तहत में चाइल्ड माना जाता है। और उनके साथ अगर कोई दुर्व्यवहार होता है शारीरिक तौर पर तो पॉक्सो एक्ट के तहत में आता है। ये सबसे खतरनाक एक्ट माना जाता है और होना भी चाहिए था। पॉक्सो अधिनियम के अनुसार 18 वर्ष से कम आयु का कोई भी व्यक्ति बालक माना जाता है। अधिनियम में अपराध की गंभीरता के अनुसार दंड का प्रावधान है। बालक बालिका दोनों ही हो सकते हैं। पॉक्सो नियम 2022 के बारे में, 2020 के बारे में निम्नलिखित कथनों विचार कीजिए। ये नियम विशेष न्यायालय को बच्चों की राहत आवश्यकता के लिए अंतरिम मुआवजे का आदेश देने की अनुमति देता है। नियम C W C child welfare committee को जांच के दौरान बच्चों की सहायता के लिए सहायक व्यक्ति उपलब्ध कराने का भी अधिकार देता है। बिल्कुल सही है, दोनों को दोनों कथन यहाँ पर सही दिए हुए हैं। 2020 में इसमें सुधार किया गया था। अगला है क्लेड वन बी क्या है? क्लेड वन बी हाल ही में चर्चा में रहा था। क्लेड वन बी ये पूछा जा सकता है आपसे, बताइए ये क्या है? इसका उत्तर हो जाएगा बंदर चेचक का तनाव है, हिंदी में ट्रांसलेशन गलत है उसका। Strain of monkey monkey pox कहा जाता है। मंकी पॉक्स जो कुछ दिन पहले चर्चा में था उसी का एक स्ट्रेन है। स्ट्रेन तो जानते होंगे ना, अलग वर्जन हो जाता है। जैसे कोरोना का अलग अलग स्ट्रेन आता है, स्ट्रेन को इन्होंने गूगल वाले ट्रांसलेशन ने तनाव कर दिया है। स्ट्रेन का मतलब यहाँ पर स्ट्रेन ही है, ठीक है ना, अलग उसका एक मॉडल हो जाता है। वायरस अपना स्ट्रेन तैयार कर लेता है, तो वही वायरस का एक नया स्ट्रेन है one B. Clade one B क्या है ये? तो मंकी पॉक्स का नया स्ट्रेन है, मंकी पॉक्स का नया स्ट्रेन है, मंकी पॉक्स का ये नया स्ट्रेन है क्लेड वन बी। ये याद रखिएगा। उसके ट्रांसलेशन में एरर था, तो इंग्लिश में देखेंगे तो सही रहेगा। मूल MCQ इंग्लिश में ही बना हुआ है, तो इसीलिए हिंदी में आपको कहीं कहीं पर एरर दिखता है। विश्व स्वास्थ्य संगठन के कितने सदस्य हैं? तो एक सौ चौरानवे है। दरअसल विश्व स्वास्थ्य संगठन ने ही क्लेड वन बी के बारे में बताया था कि ये क्या है, तो मंकी पॉक्स का नया स्ट्रेन है, तो इसी के कारण से विश्व स्वास्थ्य संगठन के बारे में एक सवाल मैंने पूछा है आपसे। हाल ही में किस प्रकोप को अंतर्राष्ट्रीय चिंता का सार्वजनिक स्वास्थ्य आपातकाल घोषित किया गया? तो एम पॉक्स को, मंकी पॉक्स को ही डब्ल्यू एच ओ के द्वारा वर्ल्ड इमरजेंसी के तौर पर घोषित किया गया था। ये फैलने लग गया था बहुत तेज़ी से, ओके, हालांकि बाद में फिर कंट्रोल हो गया। पी एच ई आई सी का अर्थ है अंतर्राष्ट्रीय चिंता का सार्वजनिक स्वास्थ्य आपातकाल, जिसे डब्ल्यू एच ओ ने 14 अगस्त को दूसरी बार घोषित किया था, जिसमें कांगो लोकतांत्रिक गणराज्य और अफ्रीका के देशों की बढ़ती संख्या में एमपॉक्स के उछाल को ध्यान में रखा गया था। हाल ही में कांगो लोकतांत्रिक गणराज्य में एमपॉक्स चर्चा में था। इसकी राजधानी कहाँ है? तो किंशासा।
कांगो लोकतांत्रिक डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कांगो, ये अलग दो देश हैं, दोनों दो अलग देश हैं एक ही नाम से, इसलिए ध्यान से देख लीजिएगा इसको। कांगो लोकतांत्रिक गणराज्य ये जो देश है इसकी राजधानी किंशासा है। ओके, निम्नलिखित कथनों विचार कीजिए। कुट्टियम आंध्र प्रदेश की सबसे पुरानी पारंपरिक रंगमंच के रूप में से एक है। यह पारंपरिक रूप से कुट्टमपलम नामक थिएटर में प्रदर्शित किया जाता है। इसका उत्तर हो जाएगा बी, यहाँ पर सही दिया हुआ है। कुटियट्टम केरल का है, न कि आंध्र प्रदेश का है, इसलिए पहला कथन यहाँ पर गलत है। केरल का ये नृत्य है कुटियट्टम। कुटियट्टम केरल की सबसे पुराने पारंपरिक रंगमंच के रूप में से एक है। यह सांस्कृतिक रंगमंच परंपराओं पर आधारित है। इसकी शैलीबद्ध और संहिताबद्ध नाटकीय भाषा में नेत्र यानी कि आंखों के भाव, हस्त अभिनय हाथ का भाव शामिल है। वे मुख्य पात्र के विचारों और भावनाओं पर ध्यान केंद्रित करते हैं। अपने यहाँ के नृत्य जब होती है ना, भारत के मैं नृत्य की बात कर रहा हूँ, कोई भी ले लीजिए, जब उत्तर से दक्षिण तक कहीं पर भी चले जाएंगे, कोई भी पारंपरिक नृत्य होता तो सबसे पहले उसमें होता था, उसमें म्यूजिक की जगह पर कहानी होता है। किसी कहानी के पात्र को लोग प्ले कर रहे होते हैं नृत्य के फॉर्मेट में, और हाव भाव बहुत ज़्यादा मायने रखता है। ठीक है, तो अलग-अलग जो नृत्य शैली है, दक्षिण भारत के अलग-अलग राज्यों का अलग-अलग है, आंध्र प्रदेश का अलग होगा, उत्तर भारत का भी अलग है। यूपी के लिए, यूपी के कौन से नृत्य फेमस हैं, यूपी का कौन सा नृत्य है जो फेमस है, ये आपको पता होना चाहिए। बिहार का कौन सा है, तो ये आर्ट एंड कल्चर में आप पढ़ते हैं, इसको विशेष रूप से याद करके पढ़िएगा। कौन सा देश बिग कैट अलायंस का सदस्य नहीं है, तो इसमें से डी हो जाएगा केन्या, भारत, सोमालिया, निकारागुआ, ये सभी हैं। इंटरनेशनल बिग कैट अलायंस में अब तक चार देश सदस्य हैं, भारत, निकारागुआ, एस्वातिनी और सोमालिया, एस्वातिनी ये देश है, ये चारों शामिल हैं। बिग कैट अलायंस की घोषणा भारत ने पहले ही की थी, अब उसको आधिकारिक दर्जा दिया जा रहा है और आधिकारिक रूप से भारत ने भी इसमें शामिल हो गया है। भारत की ही शुरुआत थी, पहल थी, अब और भी कई सारे देश शामिल हुए हैं। अभी बड़ी बिल्ली के अंतर्गत आने वाले जानवर कौन कौन से होते हैं, बिग कैट में किनको किनको शामिल किया जाता है, शेर, हिम तेंदुआ, प्यूमा, जगुआर, तो ये सारे ही हो जाएंगे, ये सारे ही हो जाएंगे जिनको बिग कैट्स कहा जाता है। भारत में अब सभी प्रकार के बिग कैट पाए जाते हैं। सात बड़ी बिल्लियां आती हैं, इनमें बाघ, शेर, तेंदुआ, हिम तेंदुआ, प्यूमा, जगुआर और तेंदुआ, ये सारे आते हैं इसमें। इन सातों को मिलाकर क्या कहा जाता है, बिग कैट्स। ठीक है, हाल ही में भारत और भारत में जब चीता का पुनर्वास किया गया है, चीता का, तो उसके पश्चात से भारत में अब सभी प्रकार के बिग कैट्स पाए जाते हैं। हाल ही में भारत ने प्रोजेक्ट टाइगर के 50 साल पूरे होने का जश्न मनाया। इसे कहाँ लॉन्च किया गया था, इसे कब लॉन्च किया गया था, इसे कब लॉन्च किया गया था, तो इसको 1973 में लॉन्च किया गया था। ये 68 BPSC का क्वेश्चन है।
68 BPSC में यही सवाल पूछा गया था। 9 अप्रैल 2023 को भारत के प्रोजेक्ट टाइगर 50 वर्ष पूरे हो गए हैं। हाल ही में विष्णुपद मंदिर चर्चा में था, यह कहाँ पर स्थित है? तो ये गया में स्थित है विष्णुपद मंदिर। विष्णुपद और महाबोधि मंदिर के लिए गलियारा परियोजनाएं हाल ही में केंद्रीय बजट 24-25 में इस गलियारा परियोजना का, कॉरिडोर परियोजना का घोषणा किया गया है। जिस प्रकार से विश्वनाथ कॉरिडोर बना है, महाकाल कॉरिडोर बना है, उसी प्रकार से विष्णुपद जो मंदिर है, जो गुप्तकालीन मूल मंदिर माना जाता था, बाद में सिंधिया परिवार ने इसका पुनः निर्माण करवाया था, तो उसी मंदिर को लेकर कॉरिडोर का घोषणा किया गया है। उस कॉरिडोर का निर्माण किया जाएगा, बजट में इसका एलोकेशन किया गया है। विष्णुपद मंदिर बोध गया महाबोधि मंदिर के लिए कॉरिडोर परियोजना विकसित करने की योजना प्रस्तुत की गई है। महाबोधि मंदिर और विष्णुपद मंदिर इन दोनों के लिए किया जाएगा। विष्णुपद मंदिर के बारे में निम्नलिखित कथनों विचार कीजिए। सोन नदी के तट पर स्थित है। इसका निर्माण महारानी अहिल्याबाई होलकर के आदेश पर किया गया था। होलकर जो थे, मैंने सिंधिया बोल दिया, अहिल्याबाई होलकर, उनके आदेशों के तहत इनका पुनः निर्माण करवाया गया था। तो इसका बी हो जाएगा, दूसरा सही है। ये सोन नदी के तट पर नहीं है बल्कि फल्गु नदी के तट पर स्थित है। यह मंदिर भगवान विष्णु को समर्पित है। गुप्त साम्राज्य के दौरान इसका मूल मंदिर माना जाता है, लेकिन बाद में बाद में जब ये मंदिर का भवनावशेष जो था उस पर होलकर वंश के महारानी अहिल्याबाई होलकर ने इसका पुनः निर्माण करवाया था। वास्तुकला की विशेषता इसमें लगभग 100 फीट ऊंचा है और 44 स्तंभ हैं। विशाल ग्रेनाइट ब्लॉक मुंगेर के काले पत्थर से बने हैं, लोहे की पट्टियों से जुड़े हुए हैं। इसका निर्माण सत्रह सतासी महारानी अहिल्याबाई होलकर के आदेश पर किया गया था। बोधगया में मंदिर के बारे में आप विचार कीजिए। मूल मंदिर सम्राट अशोक के द्वारा बनवाया गया था। वज्रासन हीरा सिंहासन मूलतः सम्राट पुष्यमित्र शुंग के द्वारा स्थापित किया गया था। बोधगया में जो महाबोधि मंदिर है उसके बारे में पूछा गया है। उन्नीस का उत्तर क्या हो जाएगा? केवल वन यहाँ पर सही है, दूसरा गलत है। ऐसा माना जाता है कि यह वह स्थान है जहां गौतम बुद्ध को महाबोधि वृक्ष के नीचे ज्ञान की प्राप्ति हुई थी। मूल मंदिर का निर्माण सम्राट अशोक ने तीसरी शताब्दी ईसा पूर्व में करवाया था, जबकि वर्तमान संरचना पांचवी और छठी शताब्दी की है। यह गुप्त काल के सबसे प्रारंभिक ईंट मंदिरों में से एक है, जिसने बाद के ईंट वास्तुकला को प्रभावित किया। वज्रासन हीरा सिंहासन मूलतः सम्राट अशोक द्वारा उस स्थान को चिन्हित करने के लिए स्थापित किया गया था जहां बुद्ध ने ध्यान किया था और ज्ञान की प्राप्ति की थी। महाबोधि मंदिर को यूनेस्को विश्व धरोहर स्थल के रूप में कब मान्यता दिया गया? तो 2002 में दिया गया है। 2002 में दिया गया महाबोधि मंदिर को, ये विशेष रूप से ध्यान में रखिएगा। ये बिहार स्पेशल भी हो गया और आपका पीटी फैक्ट के रूप में तो इंपॉर्टेंट है ही। संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद की स्थापना कब हुई है? तो 1945 में किया गया है यूएनएससी की स्थापना, तब से इसमें सुधार नहीं किया गया है। कौन सा देश संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद का हिस्सा नहीं है इनमें से? तो कनाडा नहीं है। बाकी जो पांच कंट्री हैं जिसमें अमेरिका शामिल है, रूस शामिल है, चीन है, फ्रांस है, ब्रिटेन है। कौन है? तो ब्रिटेन है। तो ये पाँच देश अस्थायी सदस्य हैं, बाकी दस देश जो हैं वो रोटेशन पर सदस्यता ग्रहण करते रहते हैं अलग अलग रीजन से। कौन सा देश जी फोर का हिस्सा नहीं है? जी फोर का हिस्सा नहीं है तो दक्षिण कोरिया जी फोर का हिस्सा नहीं है, जापान, जर्मनी, ब्राजील और भारत इस समूह का हिस्सा है, जी फोर का हिस्सा है। ये जी फोर कौन है? तो ये वो देश हैं जो मांग करते हैं कि जो अस्थायी मेंबर हैं किसके, तो यूएनएससी के, उनमें सुधार होना चाहिए, उसकी संख्या बढ़ाई जानी चाहिए। इस जी फोर में कौन कौन शामिल हैं? तो जापान है, जर्मनी है, ब्राज़ील है और भारत है। ये मांग करते हैं कि हमें भी क्या मिलना चाहिए, सदस्यता मिलना चाहिए। इसके ठीक अपोजिट में कॉफ़ी क्लब है जो मांग करता है कि यूएनएससी में सुधार नहीं होना चाहिए। कॉफ़ी क्लब का सदस्य पाकिस्तान और इटली जैसे देश हैं। ओके, कौन सा देश कॉफ़ी क्लब का सदस्य नहीं है? तो भारत कॉफ़ी क्लब का नहीं है, बाकी पाकिस्तान, दक्षिण कोरिया, अर्जेंटीना जो है, कॉफ़ी क्लब में पाकिस्तान, दक्षिण कोरिया, मिस्र, स्पेन, अर्जेंटीना, मैक्सिको, इटली जैसे तेरह देश शामिल हैं जो चाहते हैं कि सुरक्षा परिषद का विस्तार न हो, यूएनएससी का विस्तार न हो, उनमें ये देश शामिल हैं। ओके, भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद की स्थापना कब की गई थी? तो 1929 में किया गया था। 1929 में किया गया था। आईसीएआर कहा जाता है, Indian Council of Agriculture Research कहा जाता है। कृषि मंत्रालय के तहत में एक बहुत ही शानदार प्रेस्टीजियस रिसर्च के लिए एक बॉडी है। पहला कृषि विज्ञान केंद्र कहाँ स्थापित किया गया था? तो इसका उत्तर हो जाएगा सी, पुडुचेरी में स्थापित किया गया था। आईसीएआर की पहल पर तमिलनाडु कृषि विश्वविद्यालय कोयम्बटूर के अंतर्गत उन्नीस सौ चौहत्तर में पुडुचेरी में पहला कृषि विज्ञान केंद्र स्थापित किया गया था। वर्तमान भारत में लगभग 716 कृषि विज्ञान केंद्र हैं। सोलहवें एशियाई संगठन सुप्रीम ऑडिट इंस्टीट्यूट का आयोजन किसके द्वारा किया गया? तो इसका उत्तर हो जाएगा बी, भारत के नियंत्रक महालेखा परीक्षक के द्वारा 24 सितंबर 2024 को किया गया है। सोलहवें एशियाई संगठन सुप्रीम ऑडिट इंस्टीट्यूट कहाँ आयोजित किया गया? तो ये नई दिल्ली में हुआ है। देखिए इसका इंग्लिश में ही पढ़ देता हूँ, यहाँ पर होगा sixteenth Asian Organisation of Supreme Audit Institution was organised by, तो कैग ने इसको ऑर्गेनाइज किया था, दिल्ली में इसको ऑर्गेनाइज किया गया है, जिसमें कैग जो है उसी तरह के जो बाकी संगठन हैं वो सब शामिल होते हैं और अपना अनुभव साझा करते हैं। भारत के वर्तमान कैग कौन है? तो गिरीश चंद्र मुर्मू हैं, शानदार आईएएस अफसर हैं ये। ये जम्मू कश्मीर राज्य जब बना, लेह लद्दाख वगैरह बना, तो वहाँ पर भी इन्होंने काम किया। भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद कैग की स्थापना संबंधित है? तो आर्टिकल 148 है। 147 में सुप्रीम कोर्ट एंड होता है, 148 से कैग शुरू हो जाता है। तथ्य जांच इकाई निम्नलिखित के अधीन कार्य करती है। तथ्य जांच इकाई को क्या कहा जाता है? फैक्ट चेक यूनिट। ये कुछ दिन पहले चर्चा में था, इसके कारण से है fact check unit is work under, तो ये प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो के अंतर्गत काम करती है, पीआईबी के अंतर्गत काम करती है। इसका उत्तर ए हो जाएगा।
न्यायमूर्ति चंद्र कर ने न्यायमूर्ति गौतम एस पटेल की राय से सहमति जताई, जो पहले विभाजित फैसला सुनाने पीठ का हिस्सा था, और कहा कि नियम थ्री वन बी बी का माध्यम से IT नियम दो हज़ार तीन में संशोधन संविधान के छः चौदह पंद्रह का उल्लंघन है। और उसी के पश्चात उन्होंने बोला था कि फैक्ट चेक यूनिट सरकार को ये काम नहीं करना चाहिए। फैक्ट चेक यूनिट के सदस्य के रूप में कौन काम करेगा? तो यहाँ पर एक दो तीन हो जाएगा। आईटी मंत्रालय का प्रतिनिधि, मीडिया विशेषज्ञ और कानूनी विशेषज्ञ, ये सब मिलकर काम करते हैं फैक्ट चेक यूनिट के रूप में। हालांकि भारत सरकार के इस चीज़ पर सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट ने कई बार सवाल खड़े किए हैं कि सरकार अगर फैक्ट चेक यूनिट स्थापित करने लग जाएगी तो हो सकता है सरकार अपनी आलोचनाओं को दबाने के लिए भी उसको फेक न्यूज़ कह दे, है ना। तो ये क्या होगा, कहीं ना कहीं लोगों के मूल अधिकार का उल्लंघन होगा। तो इसके कारण से इस पर कई बार सवाल खड़े किए गए हैं। फैक्ट चेक इकाई के कार्यों पर विचार कीजिए। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म को दिशा निर्देश प्रदान करता है। इंटरनेट सेवा प्रदाता इस इकाई के अंतर्गत नहीं आते हैं। नकली सामग्री के मामले में यह सुरक्षित, इंग्लिश में देखिए, in case of fake content it withdraw safe harbour status. Harbour को गूगल ने बंदरगाह लिख दिया है, तो इससे ऐसा नहीं होगा। इसका उत्तर क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। एक और तीन यहाँ पर सही है, एक और तीन सही है, दूसरा गलत है। इंटरनेट सेवा प्रदाता जो होते हैं ना, उनको भी ये निर्देश जारी कर सकता है, इसीलिए इस पर सवाल खड़ा किया जाता है कि इसको बहुत सारी शक्तियाँ दे दी गई हैं जो कि नहीं होना चाहिए। इंटरनेट सेवा प्रदाता कौन है? जैसे आप अभी एयरटेल का इंटरनेट चला रहे हैं तो एयरटेल हो गया, ठीक है। इस तथ्य जांच इकाई का काम social media platform, Facebook, Twitter, इन सभी जगहों पर नज़र रखना है कि कहीं पर फर्जी खबर फैले ना। हालांकि ये चीज़ ज़रूरी भी हो गया है क्योंकि एआई के दौर में क्या फर्जी है क्या नहीं ये पता ही नहीं चलता है। न्यूज़पेपर तक फर्जी खबर छाप देते हैं। जैसे BPSC का डेट आगे बढ़ेगा, ये खबर छाप दिया था दैनिक भास्कर ने बिना चेक किए, और वो फेक था, वो नोटिस जो था वो फेक था। अगला सवाल है कि भारतीय समाचार पत्र सोसाइटी का मुख्यालय कहाँ पर है? तो नई दिल्ली में है, नई दिल्ली में है, नई दिल्ली में इसका सोशल मीडिया हैंडल निम्नलिखित हैं। तो इसमें ये पूछ रहा है कि सोशल मीडिया हैंडल जो होते हैं वो निम्नलिखित के अंतर्गत आते हैं, किसके किसके अंतर्गत आएंगे? भारतीय दंड संहिता सारे हो जाएंगे, केबल टीवी नेटवर्क विनिमय अधिनियम, प्रेस परिषद अधिनियम और इलेक्ट्रॉनिक अपराध निवारण अधिनियम दो हज़ार पंद्रह, इन सभी के अंतर्गत सोशल मीडिया हैंडल्स पर कार्रवाई की जा सकती है। सर्वोच्च न्यायालय का प्रथम न्यायाधीश मामला किससे संबंधित है? तो प्रथम न्यायाधीश का मामला क्या हो गया? तो कॉलेजियम प्रणाली में फर्स्ट अमंग इक्वल्स कि सर्वोच्च न्यायालय के जो मुख्य न्यायाधीश होते हैं उनको कोई ज़्यादा शक्तियाँ नहीं हैं, वो समान में उनको प्रथम का दर्जा दिया जाता है कि सभी लोग समान हैं, आप पहले हैं इसमें, ठीक है। तो ये किससे संबंधित है, कब आया था ये? तो उन्नीस सौ इक्यासी का मामला है, ये नाइनटीन एटी वन का मामला है, नाइनटीन एटी वन का मामला है। कॉलेजियम प्रणाली या पिछले साल सिक्सटी नाइन BPSC के पीटी में पूछा गया था। कॉलेजियम प्रणाली से स्टेटमेंट आधारित सवाल, चार चार स्टेटमेंट दिए हुए थे।
यह न्यायाधीशों की नियुक्ति स्थानांतरण की एक प्रणाली है जो सर्वोच्च न्यायालय के निर्णय के माध्यम से विकसित हुई है। इसे संसद के किसी अधिनियम का संविधान के प्रावधान द्वारा स्थापित नहीं किया गया और यही स्टेटमेंट अगर आप काट देते तो BPSC का आंसर निकल रहा था। कॉलेजियम प्रणाली का विकास प्रथम न्यायाधीश मामला 1981 है। इसमें माना गया कि न्यायिक नियुक्तियों और स्थानांतरण भारत के मुख्य न्यायाधीश के सुझाव की प्राथमिकता को ठोस कारणों से खारिज किया जा सकता है। न्यायाधीश को कोई बहुत ज़्यादा शक्तियां नहीं हैं, वो फर्स्ट अमंग इक्वल्स हैं। ये मामला बड़ा ही चर्चित है, इसको विशेष रूप से ध्यान रखिएगा। 1981 का मामला है। कॉलेजियम प्रणाली सुप्रीम कोर्ट के ही आदेशों के माध्यम से विकसित हुई है। कोई संविधान में यह प्रावधान नहीं इसको लेकर, और ना तो संसद के द्वारा कोई एक्ट बनाया गया है। सर्वोच्च न्यायालय में कॉलेजियम प्रणाली किस मामले में शुरू की गई थी? तो द्वितीय न्यायाधीश मामला जो 1993 है उसके पश्चात से कॉलेजियम प्रणाली सुव्यवस्थित तरीके से शुरू की गई। परामर्श का वास्तविक अर्थ होता है सर्वसम्मति। इस मामले में सर्वोच्च न्यायालय ने आगे कहा कि मुख्य न्यायाधीश की व्यक्तिगत राय नहीं होगी, बल्कि सर्वोच्च न्यायालय के दो वरिष्ठतम न्यायाधीशों के परामर्श से ली गई एक संस्थागत राय होगी, यानी कि आपको उसमें मानना पड़ेगा। उच्च न्यायालय के कॉलेजियम का अध्यक्ष कौन होता है? तो ये होते हैं उच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश, हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश होंगे। वर्तमान में भारत के वर्तमान मुख्य न्यायाधीश कौन है? तो अब तो चेंज हो गया है, इसका उत्तर क्या हो जाएगा? उस समय का है ये, अब तो चेंज हो गया है, अब तो संजीव खन्ना जी हो गए हैं इक्यावनवें मुख्य न्यायाधीश। भारत के वर्तमान मुख्य न्यायाधीश कौन थे? तो अब तो इक्यावन हो गया है, अब तो इक्यावन में हो गए हैं, इक्यावन में हो गए हैं संजीव खन्ना जी। वर्तमान में सर्वोच्च न्यायालय में कितने न्यायाधीश हैं? तो तैंतीस हैं, थर्टी थ्री हैं। भारत के मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति कौन करता है? तो ये करते हैं राष्ट्रपति महोदय करते हैं, राष्ट्रपति महोदय करते हैं। हाल ही में राष्ट्रीय उपलब्धि सर्वेक्षण एन ए एस खबरों में था, यह किससे संबंधित है? तो ये सीखने का मूल्यांकन से संबंधित है, सीखने का मूल्यांकन संबंधित है कि बच्चे कितना सीख रहे हैं उसी संबंधित है एन ए एस, राष्ट्रीय उपलब्धि सर्वेक्षण इसको कहा जाता है, राष्ट्रीय उपलब्धि सर्वेक्षण इसको कहा जाता है। राष्ट्रीय उपलब्धि सर्वेक्षण किसके द्वारा आयोजित किया जाता है? तो ये किया जाता है सी बी एस ई के द्वारा किया जाता है, सी बी एस ई के द्वारा किया जाता है। सेंट्रल स्कूल एग्जामिनेशन बोर्ड जो है, केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड जो है, उसी के द्वारा किया जाता है। किस संगठन ने राष्ट्रीय उपलब्धि सर्वेक्षण के मूल्यांकन ढांचा उपकरण विकसित किए हैं? तो उपकरण जो विकसित किया हुआ एन सी ई आर टी ने, यानी कि किस आधार पर करना है ये एन सी ई आर टी ने किया है। और करता कौन है? तो सी बी एस ई करता है, सी बी एस ई करता है, सी बी एस ई करता है। तो ये दोनों हो गए, लेकिन इसका बैकएंड है एन सी ई आर टी, जो उपकरण यानी कि किस किस पैमाने पर आपको करना है और काम कौन करता है तो सी बी एस ई करता है। विशेष रूप से ध्यान में रखिएगा, इसको विशेष रूप से ध्यान में रखिएगा। मैं इसका इंग्लिश में ही बता देता हूँ कि नेशनल अचीवमेंट सर्वे इसको कहा जाता है। अचीवमेंट सर्वे आप जरूर ध्यान में रख पाएंगे। अचीवमेंट का मतलब जैसे आपका भी अचीवमेंट होता है ना, भाई कितना इंप्रूवमेंट हुआ है कितना नहीं, उसी प्रकार से बच्चों का अचीवमेंट सर्वे है जिसको क्या नाम दिया जाता है कि राष्ट्रीय उपलब्धि सर्वेक्षण एन सी ई आर टी और सी बी एस ई मिलकर के करती है।
राष्ट्रीय उपलब्धि सर्वेक्षण के बारे में बताना, यह स्कूल के वातावरण, शिक्षण प्रक्रिया, छात्रावास की जानकारी एकत्र करता है। यह केवल सरकारी स्कूल के पूरे स्पेक्ट्रम को कवर करता है, तो केवल वन सही हो जाएगा, केवल वन सही हो जाएगा। इसमें भारत के पूरे सरकारी स्कूल, राज्य और केंद्र सरकार दोनों, सरकारी प्राप्त स्कूल, निजी स्कूल, सब कोई शामिल होते हैं। जितने स्कूल हैं देश में सब शामिल होते हैं। राज्य सरकार का भी, केंद्र सरकार का भी, सरकारी सहायता प्राप्त स्कूल हो गया, निजी स्कूल हो गया, सब कुछ शामिल होते हैं। उन सभी का सर्वे किया जाता है। राष्ट्रीय उपलब्धि सर्वेक्षण में कितनी भाषाओं का प्रयोग किया जाता है? तो 22 भाषाओं का उपयोग किया जाता है। 22 भाषाओं में आयोजित किया जाता है राष्ट्रीय उपलब्धि सर्वेक्षण। अंतर्राष्ट्रीय बिग कैट अलायंस की स्थापना कब की गई थी? तो 2024 में किया गया था, 2024 में किया गया था, 2024 में किया गया। इंटरनेशनल बिग कैट अलायंस का मुख्यालय कहाँ पर है? तो भारत में है, इसका मुख्यालय भारत में है। इंटरनेशनल दो संस्थाएं, एक है इंटरनेशनल सोलर अलायंस और इंटरनेशनल बिग कैट अलायंस, इन दोनों का मुख्यालय भारत में है। वैश्विक बाघ दिवस कब मनाया जाता है? तो 29 जुलाई को मनाया जाता है, 29 जुलाई को मनाया जाता है। हाल ही में पेजर वॉकी टॉकी विस्फोट समाचार में था, यह कहाँ पर हुआ है? तो ये लेबनान में हुआ है। लेबनान ने इजराइल में किया, ये लेबनान ने, लेबनान में इजराइल ने ये किया था। पेजर ने विस्फोट किया जिसमें करीब हज़ार से दो हज़ार लोग घायल हुए थे। लेबनान की राजधानी बेरूत है, बेरूत है और मेडिटेरियन सी के तट पर है ये राजधानी। वॉकी टॉकी क्या है? तो वो ये hand held two way radio का एक प्रकार है, मतलब कि दो तरफा संचार का एक प्रकार है। पेजर का पहली बार इस्तेमाल 1930 के दशक में सेना द्वारा किया गया था। तो दोनों सही हो जाएगा, दोनों सही हो जाएगा। पेजर जो होते हैं ये वन वे भी होते हैं और नए एडवांस पेजर जो है टू वे संचार भी होता है। ठीक है। कौन सा देश लेबनान के साथ सीमा साझा नहीं करता है बंधुओं? तो जॉर्डन की सीमा लेबनान के साथ नहीं लगती है, इजराइल की लगती है, सीरिया की लगती है। इसका उत्तर सी हो जाएगा। निम्नलिखित संचरण प्रकारों पर विचार कीजिए। कंप्यूटर से प्रिंटर तक अर्धद्वैध प्रकार का संचरण है। मैंने पढ़ाया था ये, मैंने पढ़ाया था कि मोबाइल से मोबाइल पर बात कर रहे हैं तो किस प्रकार का संचार है वो। अगर रेडियो है तो वो किस प्रकार का संचार है। आप रेडियो केवल सुन सकते हैं, उसमें बोल तो नहीं सकते ना। पेजर है तो किस प्रकार का संचार है। टेलीफोन संचार का सरल प्रकार है। मैं इंग्लिश में भी इसको बताऊंगा, ऐसे कंफ्यूज थोड़ी ना होना है इस चीज़ों में, पूछा जाएगा। ये साइंस एंड टेक का सबसे शानदार टॉपिक है ये। कितना नंबर सवाल है? 5 नंबर सवाल है। देखते हैं जरा इसको इंग्लिश में क्या कहा जाता है। कंप्यूटर टू प्रिंटर, कंप्यूटर से printer is half duplex type transmission. Telephone is simplex type of communication. Simplex, duplex, half duplex, अलग अलग प्रकार होते हैं ट्रांसमिशन के। और ऐसा नहीं है कि साइंस बैकग्राउंड चाहिए, मैंने करंट अफेयर में पढ़ाया था, चर्चा में था ये। अब मुझे ज़रा इसका उत्तर बताइए, यहीं पर बताइए इसका उत्तर क्या हो जाएगा, क्योंकि हिंदी में कठिन हो जाता है साइंस एंड टेक पढ़ना गुरु, पढ़ाना मेरे लिए कठिन हो जाता है, पढ़ना तो होगा ही। दोनों यहाँ पर गलत दिया हुआ है।
इसको ज़रा इंग्लिश में ही पढ़ेंगे तो वही सही रहेगा। सिंप्लेक्स संचार एक तरफा है, एक समय में केवल एक ही पक्ष संचार कर सकता है। उदाहरण के लिए कंप्यूटर से प्रिंटर, पेजर, हाफ डुप्लेक्स यद्यपि द्विदिशात्मक मतलब दोनों तरह का संचार एक साथ नहीं होता है, एक समय में केवल एक ही पक्ष संचार कर सकता है। उदाहरण के लिए वॉकी टॉकी, एक आदमी बोला, उसे वो बोलेगा ओवर आउट, दूसरा बोलेगा फिर सुनाई देगा। पूर्ण द्वैत संचार द्विदिशात्मक एक साथ होता है, दोनों एक ही समय संवाद कर सकते हैं, सुन सकते हैं। उदाहरण के लिए टेलीफोन हो गया, जो फोन पर आप बात करते हैं उसमें दोनों तरफ से एक ही समय बोल सकते हैं आप। Simplex communication is one way, only one part can, one party can transmit at a time. Example के लिए कंप्यूटर टू प्रिंटर और पेजर हो गया। Half duplex all through bi directional communication is not simultaneously, only one party can, एक बार में एक ही आदमी बोल सकता है, इसको हाफ डुप्लेक्स कहा जाता है। और फुल डुप्लेक्स क्या हो गया कि दोनों तरफ से बोला जा सकता है एक ही साथ में। जो फ़ोन हो गया आपका, जो फ़ोन पर आप बात करते हैं वो फुल डुप्लेक्स कम्युनिकेशन में आता है। वॉकी टॉकी हाफ डुप्लेक्स में आएगा और कंप्यूटर टू प्रिंटर किसमें आएगा तो सिंप्लेक्स में आएगा। वन वे एक तरह का ट्रांसमिशन होता है इसमें। ये तीनों ध्यान में रहेगा, सिंप्लेक्स, हाफ डुप्लेक्स और फुल डुप्लेक्स। इलेक्ट्रॉनिक कम्युनिकेशन में जिन्होंने इंजीनियरिंग किया होगा वो ये सब चीज़ें डिटेल में पढ़ते हैं। निम्नलिखित कथनों विचार कीजिए। पेजर वायरलेस डिवाइस है जो संदेश प्राप्त करते हैं और प्रदर्शित करते हैं। पेजर टावरों द्वारा प्रेषित रेडियो संकेतों पर निर्भर नहीं होते हैं। इसका उत्तर हो जाएगा ए। ये पेजर जो होते हैं ना, ये टावरों द्वारा रेडियो संकेत दिया जाता है, उसी का आधार पर ये काम करते हैं। लेकिन इनमें जीपीएस वगैरह जो नहीं लगा होता है ना, इनको ट्रैक कर पाना बहुत मुश्किल होता है। इसीलिए आज भी कई सारे जगहों पर जहाँ पर टेलीफोन नेटवर्क नहीं पहुँचते हैं वहाँ पर पेजर का उपयोग किया जाता है। दुनिया में सबसे ज़्यादा पेजर का उपयोग अमेर यूएस, यूके के, ब्रिटेन के हेल्थ सिस्टम में किया जाता है, जहाँ पर डॉक्टरों के पास पेजर रखना अनिवार्य होता है कि ऐसी जगह पर जहाँ पर मोबाइल नहीं होगा, इंटरनेट नहीं होगा, वहाँ पर भी डॉक्टरों से इमरजेंसी कंडीशन में कम्युनिकेट किया जा सकता है, उनको बुलाया जा सकता है। तो पेजर का उपयोग आज भी होता है कहाँ पर, तो ब्रिटेन के हेल्थ सिस्टम में किया जाता है। और भी कई सारे जगहों पर सेनाएं भी करती हैं, क्योंकि ट्रैक कर पाना इसको बहुत मुश्किल होता है। वन वे पेजर उपयोगकर्ता को बीप या कंपन के माध्यम से संकेत करते हैं। वन वे पेजर संदेशों का उत्तर भी दे सकते हैं। दो तरफा पेजर स्मार्टफोन की तुलना में कम कार्यात्मक होते हैं। इसका एक और तीन हो जाएगा क्योंकि दूसरा गलत है। वन वे है, वन वे है तो केवल उत्तर नहीं दे सकता है, वो केवल सुन सकता है, वन वे है तो। पेजर के अलग अलग प्रकार होते हैं। वन वे पेजर होगा तो केवल वो रिसीव कर सकता है मैसेज, टू वे होगा तो फिर वो उत्तर भी दे सकता है। ओके, पेजर के बारे में सारे सवाल मैंने करवा दिए हैं, इससे बाहर नहीं आएगा पेजर लेबनान वाले टॉपिक से। हाल ही में कैंसर मूनशॉट इवेंट चर्चा में था, यह कहाँ पर आयोजित किया गया था? तो ये यूएसए में हुआ था। भारत के प्रधानमंत्री जब वहाँ पर गए थे तो जो बाइडन के द्वारा जो भारत और अमेरिका की बैठक थी उसमें अलग से एक कैंसर मूनशॉट इवेंट ऑर्गेनाइज किया गया था। मेजबानी किसने की? तो ये किया जो, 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 जो बाइडन ने किया है, ठीक है, जो बाइडन का ही ये नाम है। प्रधानमंत्री मोदी ने डेलावेयर के विलिंगटन में क्वाड लीडर समिट के दौरान और राष्ट्रपति जोसेफ आर बिडेन, जिनको जो बाइडेन जूनियर द्वारा आयोजित क्वाड कैंसर मूनशॉट कार्यक्रम में भाग लिया और वहीं पर भाग लिया था। क्वाड का मुख्यालय कहाँ पर है? तो इसका उत्तर हो जाएगा डी, उपरोक्त में से कोई भी नहीं, क्वाड का कोई मुख्यालय नहीं है। कैंसर मूनशॉट घटनाओं का फोकस क्षेत्र क्या था? तो गर्भाशय ग्रीवा कैंसर जिसको कहा जाता है वही था इसका मुख्य फोकस का रेंज, वही था, इसी को लेकर चर्चा किया गया है, ठीक है। ब्रिक्स का गठन कब हुआ था? 2009 में हुआ था, 2009 में हुआ था। गर्भाशय ग्रीवा कैंसर महिलाओं के गर्भाशय ग्रीवा में विकसित होता है। वैश्विक गर्भाशय ग्रीवा कैंसर के बोझ में भारत का सबसे बड़ा हिस्सा है। गर्भाशय ग्रीवा कैंसर के लगभग सभी मामले उच्च जोखिम वाले एचपीवी संक्रमण से जुड़े होते हैं। बिल्कुल सही है, ये तीनों का तीनों यहाँ पर सही है। और भारत में महिलाओं में दूसरा सबसे बड़ा कारण है कैंसर का, ठीक है, सबसे बड़ा कारणों में से एक है और इसको विशेष रूप से ध्यान में रखिएगा। सर्वाइकल कैंसर इसको कहा जाता है। ग्रीवा कैंसर नहीं याद रहेगा, सर्वाइकल कैंसर तो याद रख सकते हैं। हाल ही में इंडो पैसिफिक क्षेत्र खबरों में था, कौन सा देश इसका हिस्सा है? तो कोरिया, नेपाल, पाकिस्तान, ये तीनों ही हो जाएंगे, तीनों के तीनों हिस्सा हैं इसके। समृद्धि के लिए इंडो पैसिफिक आर्थिक ढांचा आईपीईएफ की स्थापना कब की गई? तो इसका उत्तर हो जाएगा बी, 2002 में किया गया था। आईपीईएफ की शुरुआत 23 मई 2022 को, सॉरी 2022, 2002 बोल दिया, 2022 को जापान में हुआ है, जिसे 14 देश शामिल हैं। आईपीईएफ का उद्देश्य क्षेत्र में विकास, आर्थिक स्थिरता, समृद्धि को आगे बढ़ाना है। कौन सा देश समृद्धि के लिए इंडो पैसिफिक आर्थिक ढांचे का हिस्सा नहीं है? कौन सा देश इस संगठन का जिसका 2022 में स्थापित उसका हिस्सा नहीं है? तो म्यांमार इसका हिस्सा नहीं है। इस संगठन के बारे में इंग्लिश में भी बता देता हूं क्योंकि हिंदी नाम कई बार आप याद नहीं रख पाते हैं। Indo Pacific economic framework for prosperity, Indo Pacific economic framework for prosperity, IPEF इसका नाम है। जापान में 2022 में स्थापित हुआ है। देखिए यहाँ पर यह है Australia, Brunei, Fiji, Bharat, Indonesia, Japan, दक्षिण Korea, Malaysia, New Zealand, Philippines, Singapore, Thailand, America और वियतनाम। चीन को छोड़कर बाकी इस एरिया के सारे बड़े देश इसका हिस्सा हैं, इसको विशेष रूप से ध्यान रखिएगा। आईपीईएफ 10 मुख्य स्तंभों पर आधारित है। इस ढांचे के फोकस क्षेत्र स्वच्छ ऊर्जा, भ्रष्टाचार विरोधी और कर उपाय हैं।
दूसरा सही हो जाएगा। इसमें चार ही मुख्य स्तंभ हैं, निष्पक्ष व लचीला व्यापार, आपूर्ति श्रृंखला लचीलापन, स्वच्छ अर्थव्यवस्था और निष्पक्ष अर्थव्यवस्था। कर और भ्रष्टाचार विरोधी नीतियां होनी चाहिए। ये चार ही स्थान, चार ही स्तंभ पर, चार ही स्तंभ पर आईपीईएफ का निर्माण किया गया है। स्वच्छ और निष्पक्ष अर्थव्यवस्था पर समझौता किस संगठन से संबंधित है? तो ये किससे संबंधित है? तो अठारह का आंसर क्या हो जाएगा? ये आईपीईएफ से संबंधित है, Indo Pacific economic framework for prosperity. उसी के तहत में स्वच्छ और निष्पक्ष अर्थव्यवस्था बनाने के लिए अलग से समझौता किया गया है। समृद्धि के लिए इंडो पैसिफिक आर्थिक ढांचे कितने सदस्य देश हैं? कितना सारा सवाल मैंने एक टॉपिक से बनाया है आप लोगों के लिए। चौदह सदस्य देश हैं। हाथी हाल ही में शतरंज ओलंपियाड चर्चा में था, या कहाँ पर आयोजित किया गया था? तो हंगरी में आयोजित हुआ है, हंगरी में आयोजित हुआ है और इसमें हमने खूब सारा पुरस्कार जीता है। पैंतालीसवां शतरंज ओलंपियाड बुडापेस्ट हंगरी में अंतर्राष्ट्रीय शतरंज महासंघ द्वारा आयोजित एक अंतर्राष्ट्रीय टीम शतरंज प्रतियोगिता थी। पैंतालीसवें शतरंज ओलंपियाड में ओपन और महिला आ, दोनों वर्ग में किस देश ने स्वर्ण पदक जीता है? तो भारत ने जीता है दोनों में स्वर्ण, पुरुष और महिला, पुरुष और महिला दोनों में भारत ने यहाँ पर स्वर्ण पदक जीता है। शतरंज ओलंपियाड महिलाओं के स्पर्धा में स्वर्ण पदक किसने जीता है? तो दिव्या देशमुख इनका नाम है। हंगरी की राजधानी कहाँ है? तो ये बुडापेस्ट है, बुडापेस्ट है, यहीं पर ये आयोजित हुआ था और इसमें हमने दोनों में स्वर्ण पदक जीता है, स्वर्ण पदक जीता है। हाल ही पॉक्सो अधिनियम चर्चा में था, यह कब लागू हुआ था? तो ये लागू हुआ था 2011 ईस्वी में, 2011 में लागू हुआ था, 2011 में लागू हुआ था, सॉरी 2012 में लागू हुआ था, 2012 में लागू हुआ था, 2012 में लागू हुआ था। भारत ने बाल अधिकार पर संयुक्त राष्ट्र कन्वेंशन का अनुसमर्थन कब किया? यूएन का कन्वेंशन है चाइल्ड राइट को लेकर, इस पर भारत ने कब किया? तो उन्नीस सौ बिरानवे ईस्वी में ही किया, 1992 को ही किया। प्राथमिक डेयरी और मत्स्य सहकारी समिति गठन और सुदृढ़ीकरण पर दिशा निर्देश किसके द्वारा दिए गए हैं? तो सहकारिता मंत्रालय के द्वारा दिए गए हैं। आज हम यहीं तक रखेंगे, 40 मिनट का वीडियो हुआ है। अब जितने सवाल बाकी है उसको नेक्स्ट वीडियो में हम लोग कर लेंगे और आपका करंट अफेयर एंड हो जाएगा मेरे एंड से, ठीक है। थैंक यू सो मच आप सभी का।